एक वकील जो खुद संविधान के रास्ते चलकर दूसरों को न्याय दिलाता है, आज वही वकील खुद इंसाफ के लिए दर दर भटक रहा है। जी हां, अंतर्जातीय प्रेम विवाह करने वाले वकील आकाश अंभोरे को उसी के दो चाचा द्वारा प्रताड़ित किए जाने की शिकायत खुद आकाश ने दर्ज कराई है। ये पूरा मामला अकोला जिले के मुर्तिजापुर का है। पीड़ित वकील आकाश राम अंभोरे nagpur में वकील है, जिसका मकान मुर्तिजापुर के रोहिदास नगर में है। आकाश के चार चाचाओं के भी इसी इलाके में घर है। इनमें से सुरेश अंभोरे और किरण अंभोरे ये दोनों ही अपने भतीजे आकाश के अंतर्जातीय प्रेम विवाह के खिलाफ है। तो अभी हमारे साथ इस वक्त स्टूडियो में, अ, एडवोकेट आकाश अंभोरे सर मौजूद हैं। तो अभी उन्हीं से जानते हैं कि जो उन्होंने इंटरकास्ट मैरिज की तो उस पर क्या उनके घर वालों का रहा और क्यों उन्हें मुर्तिजापुर में जाने के लिए सख्त मना किया गया और उनके साथ अब तक क्या-क्या हुआ। तो सबसे पहले, अ, दर्शकों को अपना परिचय दीजिए और क्या है पूरा मुर्तिजापुर का मामला।
जी, मेरा नाम एडवोकेट आकाश अंभोरे है। मैंने लास्ट ईयर nagpur में 28/2/2022 को अंतर्जातीय विवाह किया है। उसके बाद मैं 30/9/2022 को मेरा मूर्तिजापुर के निवास स्थान पर मैं मेरे फैमिली के साथ में गया और वहाँ पर मेरे अंतर्जातीय विवाह का मेरे चाचा सुरेश अंभोरे और किरण अंभोरे इनका जम के विरोध हुआ। जम के विरोध इतना हुआ कि वो लोग ने हम पे हमला किया, जान से मारने की धमकी दी और उसके बाद मैंने पुलिस स्टेशन मूर्तिजापुर में दर्ज, अ, पुलिस उनके खिलाफ पुलिस स्टेशन में तकरार दर्ज कराई। उन्होंने मुझे मंदिर में जाने से एंट्री बंद कर दिया क्योंकि आप मंदिर में जा नहीं सकते, मंदिर में आप अगर गए तो मंदिर हमारा अछूत अपशकुनी हो जाएगा क्योंकि आपने अंतर्जातीय विवाह एक छोटी जाति लड़की से किया है।
बताया जा रहा है कि 30 सितंबर 2022 को जब आकाश, उसकी मौसी गिरजा रमेश अंभोरे और परिवार के अन्य सदस्य दर्शन के लिए मुर्तिजापुर के कुलदेवत मंदिर गए। इस बीच आरोपी चाचा ने उनसे अछूत कहकर देवता के दर्शन करने से मना कर दिया। वहीं गाली गलौज करते हुए धक्का दे दिया, साथ ही जान से मारने तक की भी धमकी दे डाली, जिसकी शिकायत मुर्तिजापुर थाने में दर्ज कराई गई है। आ, शादी को कितना समय हो गया और कब से आप अब तक गए नहीं हैं वहाँ?
तो शादी तो मैंने लास्ट ईयर किया है और 30 सितंबर को मैं उधर गया तो उन्होंने मुझ पर हमला किया। मैंने शिकायत दर्ज कराई थी पुलिस स्टेशन मूर्तिजापुर में। उसके बाद तो मुझे डर लग रहा है वहाँ पर जाने का। लेकिन दिनांक 16/2/2023 को रात को 2 बजे मेरी सिस्टर मेरे जूने घर पर मूर्तिजापुर पर रहती है, तो वहाँ पर जाकर उन्होंने रात को 2 बजे उसको धमकी दी कि देवी माँ मेरे, अ, वाइफ के सपने में आ चुकी है, वो अभी बहुत क्रोधित हो चुकी है और यहाँ पर अछूत लोग रहते हैं आपके इसमें वाड़े में, परिसर में, आप उनको यहाँ से निकाल दो। अगर आप उनको निकालोगे नहीं तो कुछ कम ज़्यादा हो जाएगा। ऐसा रात को 2 बजे, मैं वो वर्ड यूज़ नहीं करना चाहूँगा, अंडरवियर बनियान पर मेरे चाचा जी आए और मेरे सिस्टर को धमकी दी, दोनों चाचा जी किरण अंभोरे और सुरेश अंभोरे ने, आप यहाँ से तुरंत निकल जाओ ताकि आपके भाई ने अंतर्जातीय विवाह किया है और अंतर्जातीय विवाह करने के बाद आप लोग भी अछूत हो गए क्योंकि आपसे उसके कांटेक्ट है, इसलिए देवी माँ कुछ क्रोधित हो चुकी है और आप अगर यहाँ से नहीं गए तो आपको हम झूठे केस में पुलिस स्टेशन मूर्ति में फंसा देंगे और आपको हम मार झोड़ करके हकाल भी सकते हैं।
कई बार आकाश को अपने ही घर में जाने से रोक दिया गया और हाथापाई भी की गई, जिसके सबूत के तौर पर आकाश के पास सीसीटीवी फुटेज भी मौजूद है। आकाश के दोनों चाचाओं के खिलाफ मामला दर्ज होने के बाद भी वे दोनों ही अपनी हरकतों से बाज नहीं आते हैं और हर बार की तरह आकाश के विरोध में उसके सामने डटकर खड़े हो जाते हैं। शायद उन्हें कानून और पुलिस का कोई खौफ ही नहीं है। तो आकाश जी, जैसे आपने हमें बताया कि आपके चाचा ने आपके साथ मारपीट भी की है, तो इस पर उनके खिलाफ क्या मामला दर्ज हुआ है या नहीं, कुछ कार्रवाई हुई है या नहीं?
इस बार भी सिर्फ उन पे नाम पे सिर्फ तकरार करने के बाद सिर्फ उन पे एनसी हुई है और शायद इसी बात का वो लोग फ़ायदा उठा रहे हैं, क्योंकि मेरे चाचा जी 306 महाराष्ट्र मनी लेंडर जैसे एक्ट जैसे आरोपी है, तो उनको हैबिट हो चुकी है इस बात की पुलिस स्टेशन की शायद, इसलिए बार बार घर पे यही बोल रहे हैं हमारा पुलिस वालों ने क्या किया, हमारा पुलिस वालों ने क्या किया। अभी भी हमको तकलीफ वहाँ पे शुरू हुई है। मैं चाहता हूँ कि कुछ अच्छा एक्शन हो, यही मेरे पब्लिक तक मेरी बात पहुँचाने का एक मैसेज है।
संविधान में अपनी मर्जी की शादी के हक को इस्तेमाल करने पर खुद एक वकील को उसी के चाचाओं द्वारा बार-बार प्रताड़ित कर विवाह करने की सजा दी जा रही है। आकाश ने अपने ऊपर हो रही इस पूरी प्रताड़ना पर उप मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस को भी निवेदन पत्र सौंप कर न्याय की गुहार लगाई है।
देखो, मैंने उप मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस साहब को एक निवेदन दिया है कि उनके ये कायदे के राज्य में एक वकील को क्या तकलीफ हो रही है, तो मैं उनसे एक विनती करना चाहूँगा और पब्लिक से भी एक विनती करना चाहूँगा कि मेरा ये मैसेज उनके पास में पहुँच जाए कि उनके ये कायदे के राज्य में एक वकील को तकलीफ हो रही है और मुझे न्याय नहीं मिल रहा है। दो बार शिकायत दर्ज करने के बाद भी उन पर कोई ऑब्जेक्शन नहीं हो रहा है और वो लोग बार बार वही तकलीफ दे रहे हैं। मुझे मेरे खुद के निवास स्थान घर पे जाने को भी डर लग रहा है और मेरे फैमिली को भी डर लग रहा है कि आपको वो लोग मार देंगे करके, ऐसी मुझे धमकी मिली है। और पूरे इंडिया में भी मेरे साथ में अगर कुछ हुआ, मेरे फैमिली को कुछ हुआ, तो इसके जिम्मेदार मेरे चाचा सुरेश अंबोरे और किरण अंबोरे ही रहेंगे, ऐसा मेरा बोलना है।
एक जो संदेश जैसा आपने अभी बताया कि आप निवेदन कर रहे हैं, तो अपने जो आपका पूरा मामला है ये इंटरकास्ट मैरिज से रिलेटेड है, तो आप क्या बताना चाहिए, क्या कहना चाहोगे दर्शकों से?
दर्शकों से यही कहना चाहूँगा कि मैंने मेरे फंडा फंडामेंटल राइट का यूज़ किया है और मेरे फंडामेंटल राइट वो लोग वाइट कर रहे हैं, उनको कोई राइट नहीं है मेरे फंडामेंटल राइट्स वाइट करने का।
INBCN news के लिए अक्सा अंसारी की रिपोर्ट।